2019 में negativity की बात नहीं करनी चाहिए लेकिन 2018 की जो negative news है उसी से शुरुआत करूँगी चुनावी हार के बाद आपकी पार्टी कितनी confident है कि 2019 के चुनाव जीत पाएंगे आप आप सब का बहुत बहुत नमश्कार और दर्शकों को भी मेरी तरफ से 2019 की शुब कामना है नवर्श प्रारम हो रहा है तो मैं चाहूँगा कि देश्वासी अपने सपने पूरे करने के लिए और अधिकुत्सा और उमंग के साथ आगे बढ़े हैं और यह नहीं को भी मैं चाहूँगा अनेक अनेक शुब कामना है कि आपकी भी प्रगती हो आपका भी विस्तार हो जहां तक 2018 का सवाल है मेरी दरश्टी से बहुती सफल वर्स रहा है चुनाव देश की इस अनेक पहलूओं में से एक छोटा से पहलू होता है बाकी बहुत सारे होते हैं अगर आज हिंदुस्तान में गरीब व्यक्ती को पांच लाख रुपिय तक इलाज की सुविधा सरकार देती है वो आईश्मान भारत योजना अभी तो सौदीन नहीं हुए करीब छे साथ लाख लोगों ने इसका लाब लिया है इतनी बड़ी मात्रा में लोग अपने तीन चीन चार चार साथ से बीमारी जेल रहे हो और आज अगर उसको मुक्ती मिलती हो तो मैं उसे कैसे असफ़र मान सकता हूँ मेरे लिए तो सबसे बड़ा संतोष का विशे है दुनिया आज क्लाइमेट चेंग, ग्लोबल वार्मिंग चर्चा करती हो और भारत को कभी उसमें दोशी माना जाता हो दुनिया में परियावरन खराब करने वाले देशों में हमारी गिंती होती हो उस देश को 2018 में उनाइटेड नेशन्स अगर चेंपियन आफ अर्थ है वोड़ दे करके एन्वार्मेंट की प्रोटेक्शन का लीडर के रुप में देखे तो इससे बड़ा गर्व क्या हो सकता है हमारा देश आजात हुआ इतने साल हुए अठारा हजार गाओं ऐसे थे जब मैं आया बिजली नहीं थी इसी 2018 में सभी गाओं में बिजली पहुँचने का काम पूरा हुआ यह सफलता नहीं है तो और क्या है स्पोर्ट का ख्षेतर देखिए 2018 में जो स्पोर्ट हुए इन स्पोर्ट में भारत के बच्चों ने बहुत कमाल किया है नमबर अफ मेडल्स भी जादा आये हैं और टियर टू, टियर थी सिटी, इवन गाओं के बच्चे गरीप परिवार के बच्चे आजदेश का नाम रोसन कर रहे हैं पैरा अजलेट्स के में भी भारत के बच्चों ने बहुत बड़ी कमाल करके दिखाईए यहने एक प्रकार से खेल कुद लो अब 104 सेटलाइट का आस्मान में जाना रेकॉर्ड होता है, वह ग्यानिकों काम देखिए बंपर क्रॉप 2018 में बंपर क्रॉप हुआ है यह भी अपने आप में यहने कोई भी क्षेत्र देख लीजिए भारत अनेग प्रगती की उचाईएं को पार करता चड़ा गया है पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ता गया है और इस हरत में मैं देखू तो 2018 का सवार भारत के लिए भारती उजवल समय रहा है वो तुम्हें मानती हो लेकिन मैं चुनावी असफलता के बारे में कह रही थी चुनाव को लेकर पांच राज्य में चुनाव हारी है बीजेपी और आप रधान मंत्री हैं बीजेपी सरकार की, NDA सरकार की तो क्या आप इसे एक हार नहीं मानते हैं इसे असफलता नहीं मानते हैं पहली बात है तेलंगणा और मिजवरम वहां भारती जनता पार्टी सत्ता पर आएगी ऐसी बात न कोई सोचता था न कोई कहता था न बीजेपी कहती थी जिन तीन राज्यों की आप चर्चा कर रही है 36 गड़ में साफ साफ नतीजा आया इसमें भारती जनता पार्टी का पराजय हुआ लेकिन दो राज्यों में हंग एसेंबली बनी है दूसरी बात है कि 15 साल की एंटी इंकमन्सी को ले करके हमारे लोग मैदान में थे और स्वाभाविक है कि हमें जो कुछ भी कमी हुई है उसकी हम चर्चा भी कर रहे हैं और योजना भी कर रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ पिछले दिनों हरियाना में स्थानियस वराज के चुनाव हुए सारे चुनाव हम जीत गए त्रिपुरा के अंदर 90-95% विक्टरी हमारी हुई जम्मु कश्मीर में 74% पोलिंग हो और भारतिय जिनता पार्टी यार भारतिय जिनता पार्टी के साथ जुड़े हुए लोग चुनाव जीत करके आ जाए सभी पंचा अत्मा 30-35 लोग विजई होकर क्या है जीत और हार यही एक मांदर नहीं होता है आप वोट शेर और सीट के बारे में कह रहे थे जहां जहां आपने कैंपेइनिंग के इन इलेक्शन्स में वहां पर वोट शेर जो है सीटों में तबदील नहीं हुई और कुछ राजनेतिक विशेशक और मीडिया कह रहे हैं कि ऐसे लग रहा है जैसे मोदी वेव या मोदी मैजिक कम हो गया है या फिर नहीं किन बनाबर है आप इसके बारे में क्या कहेंगे मैं सबसे पहले इस बात को कहने वाले मित्रों का अभिननदन करता हो क्योंकि जब वो ये कहते हैं तो इस बात को स्विकार करते हैं कि मोदी मैजिक नाम की कोई चीज है मोदी लहर है इस बात को स्विकार कर रहे लेकिन साथ साथ ये भी देखिए आप 2013-14 के कालखन के अखबार निकाल दीजिए टीवी निकाल दीजिए एक सैट अप परसंस है कुछ निस्टिक लोग है जो 2013-14 में भी बोलते थे कि लहर नहीं है मोदी जीत नहीं सकते मोदी आकर के कुछ नहीं कर सकते सारे उनके यही वही सैट अप परसंस एक दो कम हुए हो एक दो ज़ादा हुए हो में दारा वो ही है अब उनकी जिम्म्यवारी है जिनके लिए वो काम करते हैं उनके लिए उनको कुछ नहीं तो narrative सैट करना पड़ेगा कुछ नहीं तो बोलना पड़ेगा और इसलिए इस बात की मुझे खुशी है कि उनको इतना स्विकार करना पड़ा है कि मोदी लहर नाम के कोई बात है मोदी मेजिक नाम के कोई बात है जहां तक मेरा सवाल है मैं समझता हूँ कि लहर सिर्फ और सिर्फ जनता की आशा आकांग्षाओं की होती है लहर सिर्फ जनता को हमारी आशा आकांग्षाओं कौन पूरी कर पाएगा उस विश्वास की होती है और आज हिंदुस्तान में विश्वास पनपा है आज हिंदुस्तान में युवां पीडी के एस्पिरेशन्स बढ़े हैं तो मैं समझता हू अपने आप में नया उमंग, नया उत्सा, नया विश्वास का बातावन पदा कर रहे हैं। पर ओपोजिशन पार्टी ये मान के चल रहे हैं कि अगर मोदी वेव नहीं है या मोदी मैजिक कम हो गया है, तो बीजेपी को 180 से कम मिलेगा और 180 एक कलब 180 ग्रूप है, तो वो एक अंटी मोदी या नौन मोदी फैक्टर को लेकर चल रहे हैं। क्या ये हो सकता है, आप ये पिक्चर कर सकते हैं कि 2019 के चुनाव में एक 180 से कम आ सकते हैं बीजेपी के। पहली बात है कि अगर वो इस प्रकार के हिसाब किताब नहीं लगाएंगे और ऐसी बाते नहीं फैलाएंगे, तो उनके गड़बंदन में लोग कैसे जुड़ेंगे, उनको अपने गड़बंदन में लोगों को जोड़ने के लिए, कुछ न कुछ तो बड़ी-बड़ी बाते दिखानी पड़ेगी, और ये अपनी परिस्थितियां बचाने के लिए, ये बाते बना ही जा रही है, कोई साइंटिफिक चीज है, कि ये इतना क्लब, डिकना क्लब रहा, ये तो एक लिमिटेड मैंने जो वर्क कहां, जो 2013-14 में भी यही लोजिक था, उस समय भी 200 से कम वली क्लब की चर्चा, इसी टोली ने की थी, ये सैट अप परसन जो मैं कहा रहा हूँ, उसको आप भली बाती जानते हैं, कोड है, तो ये उनके लिए उनके नेरेटिव चलता रहता है, जहां तक भारती जनता पाटी का हम हमारे देश के सामान्य मानवी की समझदारी पर अविश्वास न करें, मैं सभी पोलिटिकल पंडिकोतों को ये कहता रहा हूँ, कि हम सामान्य मानवी की समझदारी पर भरोसा करें, आखिन हिंदुस्तान का सामान्य मानवी को, इस सरकार का ऐसा क्या अनुभव हुआ है, क सरकार सो धूर जाने की कोशिश करेगा पांच साल पहले के अख़वार देख लीजिए और मैं तो आप से कहूंगा मैं भी आपको भेजूंगा कि 2013-14 की हिडलाइन क्या हुआ करती थी और आज हिडलाइन क्या होती है तो सामान ने मानवी इन सारी बातों को समझता है और मेरा देश की जनता जनारदन पर भरोसा है, मेरा देश के इवाउँ पर भरोसा है अगर आप ठीक है अगर उनके narrative पे ना जाएं अगर आपके narrative पे जाएं तो आप 2013 से आपके narrative में Congress मुक्त भारत काई बार आ चुका है लेकिन जिस तरह नतीजे आ रहे हैं सामान्य जो नागरिक है वो कॉंग्रेस को एक विकल्प एक option मान रहा है इसलिए तो हिंदी हार्ट लैंड में जहां आपकी इतनी जड़ स्ट्रॉंग थी अब वहाँ पर कॉंग्रेस की सरकार आ गई है तो कॉंग्रेस मुक्त भारत का जो सोच है कॉंग्रेस कल्चर है इतने सानों तक मुख्य धारा में वो कल्चर रहा और उसके करण कम अधिक मात्रा में हिंदुस्तान के राजलितिक जीवन का वो कल्चर बन गया सभी दिलों में कुछ ने कुछ रुप से पहंच गया और वो कल्चर क्या जातिवाद बांशवाद अंडीमोकरिटिक करफशन भाई पतिजावाद इसके आँस्तपा से राजलिति कल्चर रहें यह कॉंग्रेस इसको प्रमुक्तायां प्रतिनिधी तो करती है मैं जब Congress मुक्त कहता हूं तब मैं इस प्रकार की सोच के खिलाब इस प्रकार के कल्चर के खिलाब देश को मुक्त कराना चाहिए और मैंने यहाथ कहा है कि Congress को भी Congress कल्चर से मुक्त होना पड़ेगा इंस्टिटूट रहे या न रहे ये चर्चा का विशन ही तो और मैं तो मानता हूँ कि लोक तंत्र में मजबूत विरोधी दल होना चाहिए लेकिन दुर्भाग है कि हाज देश को एक बहुत बड़ी कमी महसूस हो रही है कि कॉंग्रेस उस काम को करने में भी विफल गई है 2017 तक शायद मोधी अमिच्शा फैक्टर को एक कहा जाता था कि यू केनाट बीट इस कॉंबिनेशन लेकिन अब ऐसे लगता है जैसे कि ये जो एक लीडर्शिप है इसको अब जिम्मेदारी लेनी होगी कि that magic is not there, you are losing elections, you are losing तो फिर अगर narrative आपका अगर इतना सफल है तो फिर ऐसे क्यों हो रहा है कि election हार रहे है तो लीडर्शिप को क्या responsibility नहीं लेनी चाहिए पहली बात ये है कि जो लोग वे कहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और अमित सहा के कांग चलती है तो वो लोग भारतिय जनता पार्टी को न जानते हैं न समझते हैं भारतिय जनता पार्टी विश्वकी सबसे बड़ा संगटर है पोलिंग बूथ की मजबूती पर भारतिय जनता पार्टी चलती है मेरा बूद सबसे मज्बूत इसके लिए हमारा कार्करता 365 दिन लगा रहता है और इसलिए एक या दो लोगी भारती जनता PARTY चलाते हैं एक लोकतांत्रिक संगठन है हर स्तर पर कार्करताओं का नेतृत्व है उस नेतुरत्व के बलबुते पर समाज का विश्वास पैदा हुआ है उसी की cumulative effect होती है कि भारतिय जनरता पार्टी सबका साथ सबका विकास इस मंत्र को ले करके जन विश्वास को जीतते हुए प्रगति कर रही है भारतिय जनरता पार्टी ने जिस गती से प्रगति की है उसको कोई इंकार नहीं कर सकता है और बार बार यह कहना एक बीजेपी हारती चली जा रही है इससे हारता नहीं होती है भारतिय जनरता पार्टी मैंने अभी गिनाया आपको आसाम हो, हरियाना हो, त्रिपुरा हो तो मॉरल डाउन नहीं है पार्टी में मॉरल डाउन होने का कोई ऐसा कारणी ही नहीं है एक आत्मविश्वास है पूरे आत्मविश्वास के साथ बरी पार्टी आगे बढ़ रही है और 2019 में भी देश की जनता पर जिसका भरोसा है वो हम लोग है जनता के भरोसे पर समर्पिद है हम लोग है और जनता के साथ जुड़े हुए कोई लोग है तो हम लोग है 2018 में ये जो चुनाव हुए बहुत से राजनितिक विशेशक के कहते हैं अगर आप पीछे देखें तो क्या नोटबंदी की जरूरत थी उसके अब्जेक्टिव्स जो थे वो आप देखिए हमारे देश में बार बार खबरें आती थी कालाधन कालाधन और कोई इस बात से इंकान नहीं करता है कि देश में पैरलल एकानोमी चल रही थी इसका कोई इंकान नहीं कर सकता उध्युक्तिव्स के गर से वैपारियों के गर से बाबू के गर से बिस्तर के नीचे से नोटबंदी थी बोड़े भरवर के पड़ी हुई नोटे नेकले पड़ी रहे मलती थी ये सारी चीजें इस बात का दियो तक है कि हमारे देश में फॉर्मल एकोनोमी की बहुत अनिवारियता थी ये परलल जो एकोनोमी थी इसने देश को एक प्रकार से बीतर से खोकला कर दिया था नोड बंदी ने सबसे बड़ा काम किया है और जो आने वाले दिनों में देश को बहुत ही मजबूती आर्थी ग्रूप से मजबूती देने वाला है और वो है ये जो बोरे भर भर करके नोटे पड़ी रहती थी वो बैंकिंग व्यवस्ता में आई है दूसरा आज आप नई पीडी से बात करो वो कहते हमारे माबाप को जो करना पड़ा करना पड़ा वो जमाने में साथ टैक्स लिजीम ऐसी थे अब हम इमानदारी से करना चाहाँते एक इमानदारी का माहूल बना है दूसरा आप पहले के तुलना में टैक्सनेट में जो संख्या थी वो बड़ी है इसको क्या कहेंगे इसके सबरता कहेंगे यह नहीं कहेंगे आज लोगों को बैंक्टिंग सेक्टर के मध्यम से खुला काम करने का इच्छा जग रही है इसको हम अच्छा मानेंगे यह नहीं मानेंगे दूसरा हमारे देश में कर से चलता तो आज शायद हम इतनी बड़ी मात्रा में नोटों के धेर होते हमारे देश में शायद चीजे चलाना मुश्किल हो जाता पर ऐसे जटका देनी की जरूरत थी क्या यह जटका नहीं है जी एक साल पहले हमने देश को कहा था कि यह एक विवस्ता है अगर आपके पास प्रकार का धन है तो आप जमा कराईए और उस में से आपको इतना इतना धन देना पड़ेगा आपको मदद मिल जाएगी लेकिन पहले की सरकारों की तरह उन्होंने सोचा मोदी भी ऐसा ही है तो बहुत कम लोग आ गया यह ठीक है अच्छे मात्रा में आये थे फिर भी पहल अगर हम इसका फायदा नहीं उठाते हैं तो परिस्तितिया ठीक करने के लिए हमको कोई कदम उठाने पड़ेगी यह रातोरात नहीं हुआ है जी एक साल भर यह प्रक्रिया चली है बार बार कहा गया है उसके बाद यह करना पड़ा है और यह देश के स्वास्त के लिए यह करना जरूरी था आर्थिख स्वास्त के लिए करना जरूरी तक आर्थिग विकास का सवाल है अब कोई भी ववस्ता बदलते हैं तो तो even rail भी जब पट्री बदलती है तो स्पीड थोड़ी कम होती है अब इसका बात का इनकार नहीं करते हैं इवन मन्मौन सिंग जी प्रध के भी नीचे आगया था क्योंकि एक बडलाव आया था तो बडलाव के करण लेकिन बाद में बाद में सिटी समझती चली गए आज हम भी हमारे जो ग्रोथ रेट था पूरी तरह पहुंच गए हैं लेकिन एक सफाई की जरुरत थी उसको हमने सफलता पुर्वक किया है और जिनको आपने कहा था कि आप उनको भारत वापस ले आएंगे वो अभी भी महिल चोकसी हो जाए नीरव मोधी हो जाए विजय मल्या अभी वो बाहर हैं वो जो अबजेक्टिव्स थे पैरलल एकॉनमी बंद करने की और एकोनॉमिक अफेंडर्स को वापस लाने की वो भागना क्यों पड़ा अगर पहले जैसी सरकार होती यही दोस्ताना चलता लूटना है लूटते चले देना है देता चले खाना है खाता चले तो फिर उनको भागना भी नहीं पड़ता इन लोगों को भागना इसलिए पड़ रहा है कि यहां पर उनको कानून नियमों का पा गराश्टरे निती नियम होते हैं उसका पूरा-पूरा उपयोग किया जा रहा है ऐसे भगोणों के लिए मच्बुत से मच्बुत हमने कानून बनाए उनकी संपति जबत करने का कानून बनाए इतना ही नहीं विदेशव में उनकी जर्आ संपति हैं तो उसको भी जबत करने का कानून बढ़ा है इसलिए सरकार के हाथ में जितने विशे हैं उनका पूरी तरह हम उप्योग कर रहे हैं और मैं विश्वस्त हूँ कि पहले इस देश से भागे हुए कोई वापिस नहीं आए इस सरकार के समय भागे हुए लोग आज नहीं तो कल कभी ने कभी आ हम हिंदुस्तान का पाई पाई जो चुराने वाने लोग हैं हम पाई पाई वापिस लाने लिए प्रतिब्ध हैं दूसरा कभी आंतराश्ट्य फॉर्म में मैं नया नया था मैं जी-ट्वेंटी में शमेटी में मैंने काने धन और बेंक एकाउंट में जो पैसे रखे जाते देशों में जो एक प्रकार से हैवन बन चुके हैं उसके समय में विस्तार से वीशे रखा था और पहली बार G20 समीट में सभी देशों ने मिल करके इसको गंबीर समस्या माना था उसको टेरिजम फंडिंग होता है ये भी चर्चा आई थी और आज दुनिया के देश जानकारि देने के लिए तैयार हुई है भारत ने कई देशों के साथ एग्रिमेंट किया है कि ऐसे देशों में जो पैसे आएंगे तो आने वाले समय हमें वो रियल टाइम जानकारी देंगे और 2019 के बाद ये करीब करीब रियल टाइम जानकारियों का सिलसला सुरू हो जाएगा और ब्लैक मनी को वापिस आना ही पड़ेगा आपके सारे स्पीचिस 2013 से जो भी स्पीचिस थे 2G, 3G, CWG, दामाज जी इस पे आप स्पीच पर स्पीच देरे जा थे लेकिन ये लोग तो अभी भी लोदी गार्डन में सेयर करते नजर आते हैं कोई जेल नहीं गया असे साहे कि जमानत पार हैं वो शायर कर सकते हैं कानून रोगता नहीं है लेकिन यह भी मानना पड़े जा कि इस देश का फस्फैमिली जिसको बोला जाता था चार-चार पिरी से जिन्होंने देश को राज किया है उनको जमानत पर निकलना पड़े और वो भी पैसों की हेर बड़ी है और जो set of people है जो उनकी सेवा में लगे है वो ऐसी चीजों को दबाने में लगे रहते हैं और चीजों को भारे में लगते हैं यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है इस देश के भुद्पुर्व वित्तमंत्री उनको आज अधालत के चक्र काटने पड़ते हैं यह कोई चोटी बात नहीं है लेकिन कोई भारतिय जनता पार्टी का विरोधी है इसलिए उनको तकलिफ हो इस परक्ष के हम नहीं है लेकिन है इस प्रक्ष में हम कभी नहीं है हम मानते हैं कानून और प्रक्रिया में जो निकलेगा वो मोदी हो तो मोदी को भी भूगतना पड़ेगा वरना देश चल नहीं सकता है और इसलिए ना हमारा किसी व्यक्ति से समंद इसमें को लेना देना है ना किसी संस्ता से लेना देना है इंत्जार नहीं करना चाहता है इसलिए मोधी जी को वोट दिया ये कहते हैं लोग लेकिन 5 साल लग गए और अभी भी कुछ हो नहीं रहा ये चलिए GST के मामले में इसको राहूल गांदी गबर सिंग टैक्स या फिर ग्रैंड स्टूपिड थॉट कहते हैं क्या आप मानते हैं कि टैक्स इंप्लिमेंटेशन में कमिया रहे गई इसलिए काफी रोल बैक करना पड़ा और इस टर्म को आप कैसे कहते हैं गबर सिंग टैक् मुझे लगता है जिसकी जैसी सोच होती है वैसे उसके शब्दव होते हैं और इसलिए उसमें मेरा उलजना उचित नहीं होगा दूसरा विशह है क्या GST की प्रक्रिया हिंदुस्तान के सभी राजनितिक दल सर्वसम्मति से की है कि नहीं की है प्रणव मुखर जी जब फाइनांस मिष्ट हुआ करते थे तब से GST का सिलसिला चला है और इसलिए GST सभी राजनितिक दलों ने देश में एक अच्छी व्यवस्ता लाने की सोच का बसे पनपी हुई व्यवस्ता है दूसरा पार्लामेंट में सर्वसम्मति से ये सब पारित हुआ है तीसरी बात है क्या GST आने के पहले देश में टैक्स रेट क्या था क्या मेरे मिडिया के मित्रों के भी जिम्मेवारी नहीं है कि देश के सामाने माने उसको सब पता नहीं होता है लेकि हमें बताना भी थे चाहिए सरकार बार बार बता दी हमारे देश में 30-40 प्रतिशत टैक्स वाली चीज़े थी 30-40 प्रतिशत और hidden टैक्स हुआ करता था सामाने माने उसको पता ही नहीं चलता था और लोग लेते थे पैसे बार-बार टैक्स लगता था हर हर मुकाम पर टैक्स लगता था कि जीएस्टी के कारण इस सेंप्लिफाई हुआ आज 500 से ज्यादा चीज़े जीरो टैक्स में आ गई जो किसी समय बहुत उंचे टैक्स हुआ करते थे पिछले दिनों हमने जी हैस्टी बनाने के बाद करीब बारा सो साड़ा बार सो ऐसी चीजे जो जीवन सामाने-चीवन की जुरुत हैं कोई 18% कोई 12% कोई 5% कोई 0% इतना नीचे लिया है और इसमें भी हमारा मत है कि इस काम को हम लिगातार करते रहते हैं क्योंकि हम फिड़बैक लेते हैं समभात करते हैं लेकिन ये निर्णे भारत सरकार नहीं करती हैं देश को आपको भी समझाना चाहिए जी एस्टी काउंसि दिल में एक प्रकार से सभी राज्य सरकारे होती हैं उसमें एक भारत सरकार होती हैं सब की इकवल पोजिशन है वहां कोई उपर नहीं कोई नीचे नहीं सब बराबर के हैं भारत सरकार भी एक राज्य के बराबर ही हैं पूरी चोरी और भारत सरकार दो इकवल है वहां पर तो इसलिए वहाँ पर कॉंग्रेस की सरकारे भी हैं, ये सारे निर्णे हुए हैं, पार्लामेंट में सर्वसंबती कॉंग्रेस है, GST में सर्वसंबती वहाँ भी कॉंग्रेस है, GST के अंदर सर्वसंबती में कॉंग्रेस के भी मुख्यमंत्री है, अब वो अपने ही पार्टी है कोई ये दावा नहीं कर सकता है कि भारत जैसे विशाल देश आपने देखा होगा हर राज्य का जब बजेट आता है और टेक्सिस के समझ में जो बात गोशित होती है उसके बाद उस राज्य में बहुत होवला होता है और सरकार राज्य में जो गोशित करती है पांच-छे फिर उसमें उपर नीचे करना पड़ता है और जब बजेट फाइनल पास होता है तो उसमें वो छुटी दे देते हैं हर राज्य में होता है मैं भी गुजरात में इतने साल मुख्य में तरहां मुझे भी करना पड़ता था हर बजेट में करना पड़ता है क्योंकि पहले हम स इसलिए बड़ा लगता है बड़ा लगता है लेकिन मिल बैट करके इसको ठीक करने का प्रयास किया जाता है दूसरा इतनी बड़ा परिवर्तन लाते हैं टेक्नोलोजी डिवन है तो बहुत से छोटे वापारियों को थोड़ा अंकमपट हुआ है और यह तो हम भी मानते हैं कि थोड़ा तो अंकमपट हुआ है लेकिन सरकार की जिम्मेवारी क्या है कि सम्वेदन सिल्टा के साथ उनको समझे उसकी समस्या का समाधान करे तो ऐसी जितनी बाते हमारे सामने आती हैं हम GST काउंसिल में रखते हैं GST काउंसिल उसका सरली करन में हम मिल बैट करके आगे परियों को है उसकी सिमी आप सिमा हम पच्छतन लाग करकर करके उंको मुक्ति देना चाहते थे लेकिन इस जिएस्टी का उंसिल में हम नहीं कर पाई कुछी कुछ रिजर्प्शन से कुछ स्टेट के तो आखर के कमिटी बनानी पड़ी कमिटी का नेने आ जाएगा तो मैं भी हम जैसे रेस्टरॉंट के लिए हमने किया कुछ नहीं भी फाइव परसंट में सब कर देंगे उस दिशा में हम जाना चाहते थे उसमें भी कुछ लोगों के रिजरुशन से तो जेस्टी में नहीं कर पाई अब वो कमिटी को गया है हम कोशिश करेंगे जितना जल्दी वो भी अगर हो साके कमिटी रिपोर्ट कर दें तो इसलिए हम लगातार जी एस्टी सरल बने जी एस्टी कंजूमर के बेनिफिट को एक प्रकार से सुरक्षित रखें उस दिशा में चलते चले जा रहे हैं इतने कब समय में इतने बड़े देश में इतनी वीवीतताओं के बीच ये एचिवमेंट जो हुआ है वो छोटा नहीं है फिर भी हम मानके चलते हैं कि हर चीज इतने बड़े देश में सुधरने के लिए संभावना होती हैं हम लगातार बड़लाव कर रहे हैं लगातार नहीं नहीं चीजे ठिक कर रहे हैं सर आपका जो एक लॉयल कमिटेड वोटर बेस जो है वो है व्यापारी वरकिंग क्लास मिडल क्लास आपने पुरूचेरी का जिकर किया वो जो जैन साब जिसने वो सवाल पूछे थे वो भी वो ही मिडल क्लास वरकिंग क्लास व्यापारी था और वो भी वो ही सवाल पूछ था कि हम middle class लोग जो है tax बर्ते रहते हैं लेकिन हमें कुछ राहत में ही क्या middle class के लिए आपके पास कुछ है जिसे उन्हें राहत मिल जाए पहली बात है middle class के विशे में हमारी सोच हमें बदलने पड़ेगी middle class कभी भी किसी की दायादान पर जीने के स्वभाव का नहीं है वे स्वाभिमान से जीने वाला वर्ग है और देश को चलाने में बहुत बड़ा योगदान देना वाला वर्ग कोई है तो मद्यमबर ये समाज है नीचे का तबका है उसको कुछ मिलना चाहिए इसकी पॉजिटिव सोच रखने वाला भी मिडल क की चिंता करना हम हमारा दाई तो समझते हैं देश हित में भी हमारा दाई सिर्विस ले ने को हमें वोट देता है देश हित में भी हमारा मत हैं कि भारत का बढ़ता जाता जो मिल्ड क्लास भलक है उसकी चिंता करने जी अब जैसे महंगाई आप 2013-14 से निकाल लिए जो 18-18 सा प्रसंट पर पहुंचा था इसका सीधा बैनिफिट किसों को हुआ है तो मध्यमभर को होता है महंगाई अगर कंट्रोल होती है तो सबसे बड़ा जो सुविदा बढ़ती है कि मध्यमभर की चोरी नहीं कर सकता मध्यमभर का वर्ग सामाजी स्थिती में उसको जरह मात्रम बढ़ाई इसका सबसे पहला बेनिफिशेरी कौन है मिलर क्लास की जो एश्पिरिशन से उसको मैंने एड्रिस किया उडान योजना अगर हम लाते हैं और पचीस सो रुपिय में देश का हवाई जहाज में लोग जाना चाहते हैं समय बचाना चाहते हैं वो जाते हैं र आने की संभावना बनी तब जा रहा है दूसरा मिलर कास के एस्पिरेशन के वाले काम कैसे हो जैसे यह आईश्वान भारती हो जना लगता तो ऐसा है कि वो गरीबों को पांच लाक रुपे तक की बिमारी में मदद कर रहा है लेकिन इसके कारण इतनी बड़ी संख्या में देश में अस्पिताल बनेंगे इसके कारण देश के अंदर इतनी बड़ी मात्रा में अस्पिताल में लोगों की ज़रुत पढ़ीगी यह सारे मिडल कास के लोग होंगे मिडल कास के लिए मुद्रा योजरा अब मुद्रा योजरा के अंदर करीब पंदरा करोड लोन्स फि गायत उनको नहीं मिलती थी दोड़ बंदी के बाद हमने मिडल क्रास को घर बनाने की जो लोन है आज अगर वो 20 लाख रुपिय की कीमत का घर बनाता है तो पांच साल के बाद जो बैंक में उसको मदद मिलेगी उसकी बच्चत करीब पांच से च्छे लाख रुप्या होगी है कि मिडल कास के परिवार के पांच यह 6 लाख रुपया मकान में बच जाना यह बहुत बड़ी काम है यह हमने किया है उसी परकार से मिडल तास के लोगों को आर्थी के कि लिए start-up के दुनिया अच पूरा start-up एक प्रकार से मिड़र क्राइव कर रहा है start-up को प्रमोट करने के लिए जो हम ने विजना बनाई है कि अच दुनिया में हम तीसरे चौथे नंबर पर दूसरे तीसरे नंबर पर हम पहुंच गए है startup ecosystem से इसका लाप भी जो aspirational youth है middle class का वो हिम्मत का साथ का फायदा उठा रहा है फिर छोटी-छोटी सीधी बाते जैसे LED बल मिल्ले क्रास के परिवार में अगर दस लट्टू लगे हैं बिजली के तो आज उसका 500-700 हजार रुपया विजली का बिल कम हो गया उसको benefit हुआ है इंकम ट्रेक्श में जो मदद मिली है उसको benefit हुआ है पैंशनर जो कभी 13-14 हजार रुपया उसका पैसा कर देना पड़ता था वो आज उसको 2-5 जार रुपया देना पड़ रहा है तो कोई भी विशे ले लिजे मकसीमम अगर सुविधा जनक काम हुए हैं तो मिल्ले कास के लिए हुए हुए है चलिए तो फिर मैं आप किसान के बारे में कहती हूं ब जब मुसीबत पड़ती है और वो लोन वापस नहीं कर पाता उसको करजा उसमें क्षमता नहीं है करजा वापस करने की और दूसरी तरफ है जो लो एकोनॉमिक ओफेंडर्स वो मजा लूट रहे हैं बाहर बैठे हूए तो उन्हें तो लगेगा कि राहुल गांदी उनके सा करना उसको मैं लॉलीपॉप कह रहा हूँ दूसरी बात है कौन सा जैसे हम सब किसानों को करन्रिमाब किया हकीकत है नहीं किया है अब उनके अपने सरकुलर देख लीजिए तो इस प्रकार का जूट और भ्रमित करने वाली बातों से फायदा नहीं है दूसरी बात है कि भार कोंसे रुपिये लूट करके मौच करते थे हमने कानून बनाए हाथ तीन लाग करोड रुप्या वापिस आया है जिसको आप कहते हैं कि लोग मौच करते हैं तीन लाग करोड प्या वापिस लाने का काम इस सरकाने किया है तो ये दोनों की तुना करके लोगों को उसाने वा जीवन मुक्त होता है मुदध होती है तो बिलकुल करना चाहिए लेकिन क्या हुआ है इस देश में पहले भी सरकारों ने देविलाल जी के जमाने भी करज माफी की थी दोजार आट नो के चुनाव जीतने के लिए करज माफी की गई थी बार बार करज माफी करने के बाद भी ऐसी क्या कमी है व्यवस्ता में कि किसान करजधार बन जाता है और सरकार को चुनाव और करज माफी चुनाव और करज माफी का चरकार चलाएना चड़ता है तो उपाई ये हैं कि किसान को मजबुत बनाना एमपावर करना बीच से लेकर बाजार तक सारी व्यवस्थाओं को सुवधा देना अब मुझे बताएए बीच किसान को अच्छा मिलना चाहिए हमारी सरकार ने कदम उठाये है किसान को पानी मिलना चाहिए आज करीब सो योजनाय सानों से लटकी पड़ी थी सिंचाई योजनाओं को हमने पाती किता लाखो करोन रुप्या लगाया है और उसको हमने किसान को पानी पहुचाने का काम किया चुनाव जितने के लिए सिंचाई की क्या जूरत थे वो लाखो करोन रुप्या मैं ऐसे ही वो तो आपने बहुत सारे स्कीम क्ये हैं जिसे जो आप उपने कैमपेंश में कहते हैं या वैसे दीश सॉल कार्ड यूरिया यह सब आप स्पीचर्स में कहते हैं लेकिन जब अच्छी फामर को कर्ज के तले यही मैं कहता है यही तो मैं कहरा हूं जब उस तक पहुंचते हैं कि निप पुरा कीजी ना आप जी यानि हम जो कर रहे हैं वो तो यूँ यूँ ऐसे दोड़ा चंता है जी कि मेरा कहना है किसान को करज होता क्यों है कि इसकी समस्याहों का समाधान करज यूँ और कार्षय कर मैं हमने स्थिझी बनानी च्यांट है हम स्थिझी बनानी चैहिए दो क्रॉप के बीच में एक और क्रॉप लिया जा सकता है, उसको समझाने लगी है, पल्सीस में कभी जाता नहीं था, जो कम लागत वाली है, आज पल्सीस में वो जा रहा है, तो उसी का प्रणाम है कि फसल जादा पैदा हुई है, लेकिन उत्पादन के बाद वैल्यू एडि हम बहुत तीजे से काम कर रहे हैं, बैर हाउसिंग को बनाने के लिए हम बहुत तीजे से काम कर रहे हैं, ट्रांस्पोर्टेशन, हमारे देश में ऐसी घल्ती होती थी, कि जहाँ चावल पैदा होता है, वहाँ का पोहुंचाने के बजाए, वो कहीं और ले जाते थे, कि यह बढ़ता न चला जाएं तो ऐसी छोटी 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 चीज़े इतनी की हैं कि जिसका परणाम है अब किसान को हमने अन्न दाता से ज्यादा जूड़ करके अब उर्जा दाता भी बनाना चाहते हैं हम चाहते हैं को अपने खेत में फसल के सिवाय के समय पर सोलार पैनल से बिजली पैदा करें बिजली दें हम सोलार पॉम दे रहें ताकि बिजली का बिल न आए वो सोलार पॉम से अपनी खेती करें उसकी कौस कमाई दूसरा MSP किसानों की कई सानों से मांग थी कि भर स्वामी नाथन कमिशन को लागू करके डेड़ गुना लागत का MSP द दिया होता तो धीरे धीरे दे वो विवस्ता परफेक्ट बन गई होती और किसान कर्जदार नहीं हुआ होता लेकिन वो करने के बजाएं चुनाव जीतने के रास्ते खोजना तीसरी बात है हम देश के किसानों को समझाना ये मिडिया की भी जिम्मेवारी है क्या कर्ज माफी क किन किसानों को फाइदा होता है कितने किसानों को फाइदा होता है देश का बहुत कम वर्ग ऐसा है जो बैंकों से लोन लेता है ज्यादातर किसान साहुकार के पास से लोन लेता है और ये जब सरकार योजना बनाती है तो उसमें वो किसान नहीं आता है जो किसान को मरना किये जा रहे हैं फिर भी अगर राज्य सरकारे करती हैं तो हम उनको रोकते नहीं है हमने किसी राज्य सरकार को नहीं रोका है कुछ बाज़पा सरकारों ने भी किया है तो जिस राज्य की जैसे सुविदा होगी वो करेंगे हम किसी को रोकते नहीं है लेकिन इस समस्या का समाधान दूर करने के लिए भारत सरकार कमिटेड है किसानों के ताकत बढ़ाने के लिए कमिटेड है किसानों के समस्याओं का समाधान करने के लिए कमिटेड है और इसके लिए किसानों को एमपावर करने के लिए जितने कदम उठ आए जा सकते हैं उसको पूरी तरह उठाने का हम प्रहास कर रहे हैं अगर मैं अब एक इAustral damping करूँ जो आपके पार्टी के बारे में हैं अपके पार्टी के जो वरकाइब हैं वो पार्टी हमेशा लीडर्ज वरकाइब हो एक इमोटिव इस उरहा है अयोधिया में राम टेंपल का मसला अब उसको लेकर जैसे आपने ट्रिपल तलाख में आप ओर्डिनेंस ले आएं तो राम मंदिर को लेकर ओर्डिनेंस लाना क्या इस इट प्राब्लम नहीं ला सकते हैं राम मंदिर अभी तक सिर्फ इमोटिव इशू ही क्यों बनके रहे क्या है देखिये ट्रिपल तलाख का ओर्डिनेंस सुप्रिम कोड के जैजमेंट आने के बार लाया गया है सुप्रिम कोड के जैजमेंट के पहले नहीं लाया गया है और सुप्रिम कोड के इंकार नहीं कर सकता है कि आजहादी के सत्तर साल भात सरकारों में बैठे हुए लोगों ने इस मसले को रोकने के लिए भरपूर प्रयास किया है आज भी मामला सुप्रीम कौट में है एक प्रकार से पुन्रता के किनारे पाकर के बैठा हुआ है मैं कॉंग्रेस के साथियों से विशेश रुप से बिंती करता हूँ देश की सांती सुरक्षा भाईचारे के लिए आगरह करता हूँ कि वे उनके अपने वकिलों को कौट के अंदर इस मसले में रुकावट द्रालने वाले एजंडा से बाहर निकाले रुकावटे न करें और सभी वकील बित्रा जो भी कॉंग्रेस से जुड़ी हुए है जो इसको रोकने के लिए कोशिश कर रहे हैं वो भी कॉट में जाकर के जल्दी से जल्दी न्याईक प्रक्रिया पूरी हो उसमें हम बन लगाए तो सिर्फ एक नाशनल कंसेंसस के द्वारा ही बन सकता है मैं जो कहता हूँ कॉट के अंदर कॉंग्रेस के वकील जो अडंगे डालते हैं वो बन्द हो न्याईकी प्रक्रिया को न्याईके तरीके से चलने दिया जाए उसको राजरिती के तरास्व से न तुला जाए और मामला न्याईपालिका में है उसको पूर्ण किया जाए न्याईपालिका से आने के बाद सरकार की जिम्मेवारी जहां शुरू होती है हम पूरी तरह प्रयास करने ले त्यार है आपने नाशनल सेक्योरिटी सुरक्षा के मामले में बात की तो उसमें काउस को लेकर गाए को लेकर जो लिंचिंग हो रही है कांग्रिस पार्टी और बुद्धी जीवी और यहां तक कि अब नसीर अदिन शाख खुद कह रहे हैं कि मुसल्मान जो है वो अपने आपको महफूज नहीं समझता हिंदुस्तान में और अब इमरान खान कह रहे हैं कि वो भारत के प्रधान मंतरी को सिखाएंगे कि माइनौरिटी से कैसे सलूक किया जाता है तो आपका स्लोगन था सबका साथ सबका विकास तो अब आब बताईए कि ये इन सेक्योरिटी मुसल्मानों में क्यों है और इसके लिए आप एक एमपथी क्यों नहीं आरी बीजेपी के लीडर से पहली बात है कि ऐसी कोई भी घटना सब्य समाज को सोभान नहीं देती है ऐसी घटनाओं के पक्ष में कभी भी आवाज उठनी नहीं चाहिए ये गलत है सरासर निंदन ये है दूसरी बात है क्या ये 2014 के बाद शुरू हुआ है तो ये समाज के अंदर आई हुई एक कमी का भी परणाव है इस थिति को सुधारने के लिए हम समने मिलकर के प्रयास करना चाहिए मैं इस सरकार में ये होता है और उस सरकार में वो होता था उस चर्चा को बढ़ाने के पक्ष में नहीं हूँ एक भी गटना हो गलत है ये मेरा स्पष्ट मत है दूसरी बात है कि मात्मा गांधि जो कह रहי थे अचरेविनों बजी भावे कह रहे थे भारत के समिधान में जो भावनाओं को प्रगड किया गया है उसका भी आदर करना हम सबकी जिम्मेवारी है हम दूसरे की भावनाओं का आधर करें तो हमारी भावनाओं के भी रक्षा होती है ये माहुल बनाने में सभी समझदार लोगों ने रोल करना चाहिए तीसरी बात है दुनिया में अरब कंटी के एक बहुत बड़े मुस्लिम विद्वान है उन्होंने एक बहुत अच्छा आटिकल लिखा था मैंने एक आथ साल पहले पढ़ा था इन्होंने कहा भारत से हमने सीखना चाहिए ये दुनिया के लोग कह रहे हैं कि जहां विश्व के सभी संप्रदाय हैं बहुत बड़ी मात्रा में जनसंग्या है हर एक संप्रदाय की लेकिन इतने प्यार से मिल जुल करके जीते हैं रहते हैं जबकि हम एक ही संप्रदाय में मानने वाले लोग मारने काटने पर तुले हुए हैं ये गल्ब कंट्रीज के अंदर से लिखा हुआ एक मुस्लिम स्कॉलर का आर्टिकल है भारत को गर्व करना चाहिए कि हम सदियों से मिल जून करके जी रहे हैं समाज में घटना नहीं होनी चाहिए लिकिन समाज का जो मुख्य पहबरिक है वो क्या है उसको हमने समझना चाहिए और कोई किसी को हर चुनाव के पहले अस्विष्णा लोगों को देखने रख जाती है डाल लगना चाहता है तो किसी का लोगों का एजंडा होता है ऐसी वेक्तिकर टिकाटी पड़ी के है तुझ सबका साथ सबका विकास अठारा हजार गाउं में बिजली नहीं थी हम ये प उससे किस संप्रदाई से हैं वो मंदिर जाता है को मजजीत जाताए गुदवारा जाता है ये हमारा काम नहीं है चार करोड परीवारों के घर में विजली का दिया जलना चाहिए लकणी के लकली के चुले से धूयं की जिन्दी की जीती है हरे को उससे मुक्ति दिलाने के ल गैस का पोँचे उस दीशा में लगे हैं पांच करोर शे करोड़ के करीब करीब पहुँचा दिए हैं 8 करोड तक पहुचाने का लक्ष है और वो भी हम पूरा करके रहेंगे राजनीति खींसा का जो मामला है ये केरल में करनाटक में और वेस्ट बेंगॉल में ये एक काफी पेचीदा मसला है आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे ये बहुत बड़ा दुर्भाग है कि लोक तंत्र में विरोधियों की आवाद दबाने के लिए से कोई भी कृत कहीं पर भी होता है देश के प्रधान मंत्री के तौर पर भ हमने बहुत भुगता है अब देखिए पस्षिम मंगाल में भारतिये जनता पार्टी को अपने लोक तंत्री का अधिकारों को भी प्रगट करने से रोक दिया जाए कोड के दरवाजे खटकटाने पुड़े है चुनाओं में हमारे लोगों को जिस प्रकार से मारा गया है य ये लोकतंतर लिए शुभानी देता है केराल में आए दिन हमारे कारकरतों के हत्या हो रही है करनाटक में हमारे इतने कारकरतों के हत्या हुई जिसके हम कलपना नहीं कर सकते हैं तमिल नाडू में हमारे कारकरतों के हत्या हुई है आसाम में इसको भुगत रहे हैं जम्मु क परकार्शी राजनीती, हिंसा की राजनीती, भारत के लोकतंतर के उजवल भविश के लिए सभी राजनीतिक दलों को सोचना पड़ेगा, ये रास्ता सही नहीं है, और मैं भारती जनता पार्टी के गार करताओं को विश्वाद दलाता हूं, उनके परिवार जनों को पारा हो, इसको स्विकान नहीं करती है, हर किसी को न्याएं मिले, उसके लिए हम प्रतिबत हैं, हम राजे सरकारों से भी आगर कर रहे हैं, राजसरकार अपनी जिसमेकार चीज़ चीज़े करें, लेकिन कभी चीज़े उजागर होकर के रहेगी, आज भले कुछ लोगों को रक्षा मिलती हो, लेकिन ये सब उजागर होकर के रहेगी, और मैं इसकी घौड निंदा करता हूँ, दोहजार उनिस के चुनाव के लिए, आप तिंग्स इन प्लेस की ऐसी राजनेतिक हिंसा ना हो, और इलेक्शन बिलकुल ही, नॉन वाइलेंट तरीके से हो, सवाल चुन किसी भी रुप में नहीं होनी शाहिए, और राजनितिक धलों को अपने आपको इस दिशा में ट्रेन करना होगा, अपने गारकरतां को ट्रेन करना होगा. आपके ये जो progressive ideas, progressive thoughts, actions जो है इसमें ट्रिपल तलाग ओर्डिनेंस भी शामिल है आप औरतों के लिए, मुस्लिम औरतों के लिए आप खड़े हुए आपने कहा आप उन्हें में स्ट्रीम में लाना चाते हैं लेकिन जब सबरीमला का issue आजाता है, वहाँ सबरीमलाई में आपकी पार्टी, convention, tradition, customs उसमें फस जाते हैं तो एक समुदाए के लिए customs, traditions क्यों और दूसरे समुदाए के लिए progressive thought ऐसे क्यों होता है दो चीजे आप सही तरीके से नहीं देख रही है, एक दुनिया के अंदर जो इस्लामिक कंट्रीज है, बहुत एक इस्लामिक कंट्रीज ने टीपल तलाग पर प्रतिवन लगाया हुआ है इसलिए ये संप्रदाय का आस्ता का मासला नहीं है, अगर वो होता तो दुनिया के सभी देशों में टीपल तलाग चलता होता, लेकिन दुनिया इवन पाकिस्तान में टीपल तलाग पर रोख है, कानूनन रोख है इसका मतलब हुआ कि ये जेंडर एक्विलिटी का मसला बनता है, सामाजिक न्याय का मसला बनता है, ये धार्मी आस्ता का नहीं बनता है, तो दोनों को अलग कीजिए दूसरा, भारत इसमत का है, और भारत सभाव से इसमत का है, कि सभी को समान हक मिलना चाहिए हिंदुस्तान में कुछ मंदिर ऐसे भी है, जिसकी मंदिर की अपनी माननेता है, एक छोटे से दाइरे में, कि यहां पूरुस नहीं जा सकते हैं और पूरुस नहीं जाते हैं, कुछ मंदिर है, जहां यह है, तो इसमें सुप्रिम कोड की जो महिला जेज का जेजमेंट है, उसको बारीकी से पढ़ने की ज़रुत है, इसको किसी राजनीतिक दल को एट्रिबीट करने के आवशकता नहीं है, उन्होंने एक महिला के नाते कभी समस्चा को देख करके उसके सुझाव दिये हैं, कभी ने कभी उस पर भी चर्चा होनी चाहिए, सर्व मैं पॉलिटिकल इशूस पर वापस आती हूं, महा गठबंदन जो है, जिसका मजाक उड़ाया जाता था, ऐसे लग रहा है कि जैसे वो बनता जा रहा है, लेकिन चंदरबाव नाइडू कहते हैं कि जो केसी आर का जो गठबंदन बन रहा है, उसका समर्थन मोदी जी दे रहे हैं, तो इसमें आप बता सकते हैं, क्लारिटी दे सकते हैं, क्या क्या आप केसी आर के गठबंदन को समर्थन दे रहे हैं, मैंने मेरे ध्यान में कोई आया नही हुआ है और अभी चुनाओं में तिलंगणा की जनती ने जिस प्रकार से उनका हाल बेहाल कर दिया है तो उनकी पीड़ा कहीं जलकती होगी तो उनका प्रॉब्लम है मैं इस विसे से पूरी तरह अनभिग्य हूँ दूसरा विशे हैं आखिर महागटबंदन महागटबंदन य क्यों बन रहा है पांच साल हो गए महागटबंदन ने देश के सामाजी आर्थिक विश्वन को लेकर के कुछ सोचा हो कुछ कहा हो एक स्वर से कहा हो ऐसा हुआ है क्या नहीं हुआ है अभी भी उनकी हां से दो-दो स्वर निकलते हैं बिन्न-बिन्न स्वर निकलते हैं और आखिर करें इन हो लोग हो के हैं ये खुद क्यों बचाने के लिए मैदान में सहारा ढूंड रहे हैं एक दूसरी को आत पकड़ो बच जाएंगे तो ये खेल चल रहा है उनका इरादा एक मात्र मोदी है मोदी को ये करो मोदी को वो करो आप अख़बार निकल दीजिए पह पेज निकाल दीजिए दस अलग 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 गड़बंदन के साथ ये अलग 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 सवर में गालिया देते रहते हैं क्या करेंगे क्यों करेंगे देश के लिए क्या करेंगे ऐसे कोई रस्टी रही है ये तो गड़बंदन वाले खुद कहते हैं कि कोई ideological unity नहीं है आप मान के चल रहे है कि यह आप इस चुनाव को एक चैलेंज मानेंगे कि anybody but Mody and Mody देखिए भात की जनता ड़िक सर से चुनाओ का दीशा निरधारित करने वाली है भायरत की जनता चुनाओ का Bye करने वाली है भारत की जनता के एस्पिरेशन के साथ कौन है और भारत की जनता के एस्पिरेशन के खिलाब कौन है ये चुनाव का मांदन बनने वाला है देश की जनता जानती है कि ये पहले decentralized corruption था जो राजवों में बैटे थे वो राजवों को लूटते थे जो center में बैटे थे center को लूटते थे अब वो centralized corruption हो रहा है सब मिल जोना करें राजज बने वाले भी आ रहे हैं और केंदर को भी बना रहे है मोदी तो जनता जनादन के प्रेम और आशिरवात का प्रतीख है और कुछ नहीं है तो आप तो बहुत हमबल हो रहे हैं इस मामले में क्योंकि राजनेतिक विशेश अग्यों तो कह रहे हैं that it is going to be like a presidential election जहाँ पर मोदी एक तरफ और राहूल गांदी एक तरफ आप क्या कहेंगे मानेंगे मैं सपस्ट मानता हूँ कि इस बार का चुनाव देश की जनता के आशा अकांशा है उसको बढ़ारेगा कौन वो जनता ताय करेगी उसको नहीं बढ़ाएगा रुकावट पदा करेगा सतर साल का अनुभव क्या है वो भी जनता ताय करेगी जनता ही इस बार निरिणायक है तो आप कह रहे हैं आइडियाज और एजेंडा ये इशू होगा और अगर आइडियाज और एजेंडा अगर मान के चले तो क्या एंडिये और एलाइस को जोड सकती है अपने गुठ में लगातार जूड रहे हैं हम लोग 2004 में थे उस से बहुत बड़ी मात्रा में सारे चोटे मोटे दल हमारे साथ जूड़े हैं NORTHIS में क्या मायावती जी जूड सकती है कौन जूड सकता है कौन नहीं जूड सकता है और मैं नहीं मानता हूँ कोई समझदार व्यक्ति टीवी के सामने इसी चीज़ों का उल्ले करेगा लेकिन मैं इतना जुरूर मानता हूँ कि देश की जनता इन सारे चीज़ों को जानती है अब तेलंग नामे गड़बंदन का क्या हाल हुआ बुरा हाल हुआ लिग उसकी कोई चर्चा ही नहीं करता है वो गड़बंदन का पहला प्रयोग था पूरी तर अभी फल गया अभी जमू कश्मिर में गड़बंदन के सब लोगों ने ताहिकिया था चुनाओ का बहिशकार करेंगे जनता ने नकार दिया 74% वोटिंग हो गया अभी आसाम के अंदर यह सारा गड़बंदन एक बज़ू था भारती जनता पाटी एक बज़ू थी पंचायतों के चुनाओं में गड़बंदन का हाल बुरा हो गया भारती जनता पाटी जीद गई अभी त्रिपुरा के अंदर यही गड़बंदन के लिए लोग मेदान में थे खुलाग कोशिश कर रहे थे 80-90% भारती जनता पाटी जीद गई गड़बंदन का हाल बुरा है तो उपर यह नेता मिल जाए अपने सुरक्षा के लिए तो इसका मतलब यह नहीं जनता जोड़ जाती है लेकिन आप भी अपने अलाइस को अपने साथ नहीं रख पा रहे हैं उद्व ठाकरे जो हैं वो भी चौकिदार चोर है जैसे लफ्स का इस्तमाल कर रहे हैं राहुल गांदी ने उसे पॉपिलर किया हुआ है तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपके ऐलाइस इस वक्त चुनावी रिजाल्ट्स देखकर थोड़ा सा मसल फ्लेक्सिंग कर रहे हैं देखिए हमें पूरन बहुमत मिला लेकिन हमने गटबंधन का जो धर्म है उसका पार्ण किया साथी दलों को साथ लेकर हमने सरकार में सब को जोड़ने का प्रयास किया है आज भी सरकार चलाते हैं तो सब के साथ विचार भी मर्स करकर के हम चलाते हैं सारे निर्णे सहवती से होते हैं लेकिन ये बात सही है कि स्टेट का अपना एक पुलिटिक्स होता है और हमारे साथी दल भी ग्रो करे ये उनकी इच्छा रहेगे और हम भी चाहेंगे वो ग्रो करें हम कभी नहीं चाहेंगे कि हमारे साथी दल अपने देखा होगा कांग्रेस के साथ जितने दल जुड़े है आखिर कर ये गड़बंदन की एक विश्यस्ता है कि सारे लोग हैं वो कभी ने कभी कॉंग्रेस में से निकले हुए कॉंग्रेस के खिलाप आवाज उठाकर के बाहर आए हुए लोग है या कॉंग्रेस विरोध वाज में से पैदा हुए लोग है और वो ही जब कॉंग्रेस के पास जाता है तो सबसे पहले कॉंग्रेस उनको बली बना देती है कॉंगरेश उनको खा जाती है हमारा केस है जो भी हमसे जूड़ता है वो फलता है फुलता है खिलता है तो हमारी कोशिश ये रहती है कि हमारे साथी दल खिले कहीं कुछ चोटी मोटी किसी क्या पेक्षा रहेगी तो उनको मन करता है कि दबाव डालने से साथ फाइदा मिलता है तो कोई वो रास्ता लेता है किसों को लगता है नहीं मिल बैठ करके बातचीत करने से फाइदा होता है तो वो रास्ता लेता है तो राजनीतिक दलों के अपने अपने स्वभाव रहते हैं लेकिन हमारी कोशिश है सब को साथ ले करके चलना सब की सुनना सब की बात को मान करके नेरे करना और देश में ये जो एक कल्चर बना है जिसमें हमने regional aspirations को महत्वत दे रही होगा और मैं इसमें committed हूँ regional aspirations को नकार करके देश नहीं चलाए जाए है क्योंकि आप चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं क्योंकि मैं इसका माहत में समझता हूँ और इसलिए भारतिय जनता पार्टी जादा सफल है इन सारी चीज़ों आप आपने इतने विजिट्स किये दक्षिन भारत लेकिन पीजेपी का फुट्प्रिंट दक्षिन भारत में अभी तक नहीं हो पाया है और अब तो सिर्फ पांच महीने रहते हैं चुनाव के लिए क्या यहां पर अलाइंस बनाएंगे क्या रजनी कांद कामला हासन किसी के साथ जुड़कर आप अपना फुट्प्रिंट बढ़ाएंगे दक्षिन भारत में पहली बात है तो यह तो यह जो ब्रह्म पैदा किये गया है यह तीस साल पहले जो बाते बोली जाती है कि आज भी वो डैनुप चल दे रहते हैं मैं चाहूंगा मिडिया वर्ड अपनी नेरेटिव के साबन में सोचे जैसे सालों से कहते हैं कि भारतिय जनता फार्टि जंन उत्तर भारती हैं हिंदी भाशी हम गूवा में सरकार में हम गुजराद में सरकार में हम महाराष्ट में सरकार में हम कभी करनाटक में सरकार में तो यह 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 लोजिक कहां बैठता है यह हम दक्षिन में है इसलिए यह प्रकार का जीमन से जुड़े हुए MP, लेकिन एक प्रगार का बना दिया गया, यह होता है, फिर बना दिया गया हम शहरी पार्टी, रियालिटी है कि इतना बड़ा पार्टी शहरी होता तो हम तो सिमट के रहें, हम तो शहर के भी हैं, गाउं के भी हैं, हम उपर के समाज से भी जुड़ का तमिलनाडू में भी MP है और भारती जनता पार्टी का जम्मु कश्मी में भी MP है भारती जनता पार्टी का नौर्थिस में भी MP है तो भारती जनता पार्टी चारों तरफ है हम लगातार हमारी पार्टी के विस्तार के लिए प्रयास कर रहें दूसरा सहमना जो लोग है दन जो हमारे साथ चलना चाहते हैं जिन के साथ हम चल सकते हैं हम हमेशा सब के साथ चलने का प्रयास करते हैं हम ताकतवर हो उस राज्य में भी हम साथ चलना चाहते हैं हम ताकतवर न हो उस राज्य में भी साथ चलना चाहते हैं तो साथ चलना ही हम हमारा सिद्दान रीजिनल एस्पिरेशन को बल देने के हमारे मुलवत सिद्दान से जुड़ा हुआ है। चीफ को रिजाइन करना पड़ा और उनका ऐलिगेशन है कि बीजेपी सरकार कॉफर्स खाली करना चाहती है आर बी आई के कॉफर्स इसके बारे में आप क्या कहेंगे। बड़ा निर्ने करें और प्रेस कॉंफर्स में पार्टी का एक नेता उस कैबिनेट के निर्ने के कागज को टुकड़े करें। इंस्टिटूशन का सम्मान करते हैं आप लोग आपने जुड़ी शरी को जो सिन्योरिटी के आधार पर जजज नियुक्ति किये जाते थे ओपनली कहा कि हम आइडियोलोजी के आधार पर जुड़ी शरी को टाय करेंगे और आपने सीनियर जज़ों को बाहर निकाल करके फै करना पड़ा है आपने प्लानिंग कमिशन के लोगों को जोकरगों का बंच कह दिया था मालूम है कौन समय प्लाइन कमिशन के वाईचैर में और ऐसा बोला गया था इन लोगों के मुँण से वह देता है जहां तक सिभी आई आंतरिक व्यक्तिकत मामला आया तो सरकार ने न लिख्वेस की अपने नीजी कारणों से और मैं पहली बार आपको बताता हूं वे छे सा महिने से मुझे लगातर कह रहे थे लिखित मैं भी कहा था हूं प्यक्तिक दूब से उन्हों मुझे लिख करके भेजा था पोलिटिकल प्रेशर नहीं सवाल ही नहीं उड़ता है जी सवाल ही नहीं उड़ता है और मैं मानता हूं कि आरवी आई गवरनर से मार उर्जी पटेल ने अच्छा काम किया है और एडी के बारे में कॉंग्रिस का कहना यह एंबारस्मेंट डिरेक्टरेट बन गई है इस लिटा के तौर पर रेट्ण हो रहे हैं यह लोग बोल रहे हैं अभी शोरा बुदिन के को का जज्जमेंट आया है तो जईजमेंट में क्या क्या लिखाए जड़त दीजी कॉट का जज्जमेंट है कि इस प्रकार से इंस्टूटुटिशन का दूरूप्यों कि इन लोगों यह है कि मोदी इन लोगों के खिलाब कदम ने उठा रहे हैं अब आप कह रहे हैं कि वेंडेटा है एडी प्रोफेशनल यह अपना काम कर रहा है और अगर विदेश से कोई व्यक्ति जो राजदार है वो भारत के कबजे में आता है तो हर हिंदुस्तानी को गर्व होना पर ये एक राजदार आया है सही जांच होगी नयाई निगरानी में होगी तो देश का दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा उसके बजाए आप अपनी पार्टी के वकील को भेज करके आप उसके मदर्द का लिए पहुंच जाते हैं चिंता का विश्र तो यह है उन् को लेकर राहुल गांदी ने सीधा सीधा आप पर करप्शन क्रोणी कैपितलिजम इसका अलिगेशन किया है लेकिन आप चुप रहें आपने कभी कुछ नहीं का उन्होंने कहा कि अने लंबानी आपके दोस्त हैं ऑफसेट में आपने उनका नाम लेकर फ्रांस के प्रांस के प्रेजिडेंट पर प्रेशर डाला डसौल पर प्रेशर डाला और उसकी वज़े से रफाल खरीदना पड़ा ज्यादा दाम दे कर खरीदना पड़ा लेकिन आप कोई सफाई नहीं दे रहें आपके पार्टी के लोग दे रहें लेकिन आपने कुछ नहीं किया और सीधा करके निकालना चाहिए कि किस ने दिया क्या दिया कहां रखा सब निकालना चाहिए दूसरी बात है कि सांसत में मैंने विस्तार से इसका जवाब दिया है जहां भी मुझे पब्लिक में बोलने का मुका मिला है मैंने इस विस्तार को से बताया है तीसरी बात है सुप्रिम कॉट तक मसला क्लियर हो चुका है सूप्रिम कौट ने उसके बाल की खाल उधेर कर के सारी चीजे निकाल कर रखें रख दी है फ्रांस के रास्पती जी ने वैयान दे दिया है भारत के प्रधान मंतरी ने वैयान दे दिया है उनको इतना कर लिजिए जो इतने सवाल मुझे पूछ रहे हैं वे जब भी बोले ताप इतना कोई मीडिया में हिम्मत होनी चाहिए उनको पूछे कि ठेरिये वे आप बताई सिद्र कीजिए आप आरोप लगा रहे हैं हमें बताई यह पत्थर मार के भाग मत जाएए कीचर उचाल करके भाग मत जाए यह तो सवाल पूछे उनको कह ही तो देख यहां का लिंक यहां का लिंक यहां है यह तो दे नहीं पा रहे हैं बोलते चले जा रहे हैं अब मुझे बताईए उनको यह बोलने की बिमारी है तो मुझे बार बार उसे में उलते रहना चाहिए मैंने एक बार जवाब दे दिया पार्लामेंट में दे दिया डेश में चर्चाईये होनी चाईए कि आझ अधिके बात लगातार defense दील हमेशा विवादों में क्यों आये हैं ऐसा कौन सा वर्कल्चर बना है कि देश में इस प्रकार से डिफेंस डिल को ही विवादों में डाल करके हमारे देश की सेना को और दुरबल करना का शडियंतर कौन कर रहा है क्या कारण है दूसरी बात है डिफेंस डिल में दलालों को क्या जरूरत है क्या इन दलालों के बेना डिफेंस डिल नहीं होता ती मेरा गुना ये है कि मैं मेकेन इंडिया के कोशिश कर रहा हूँ मेरा गुना ये है कि हिंदुस्तान में सेना को जो जरूत है वो हिंदुस्तान में बननी चाहिए तक ये सारे बाहर से जो स्वाधिवाजी हो रही है बंद होनी चाहिए और इसलिए मैं लगा हुआ हूँ मैं ट आरोप लगे इसकी चिंता करनी चाहिए कि मेरे देश की आवश्यक्ताओं को पुरा करना चाहिए मैंने ताइक किया है जितनी गालिया पड़ेगी मैं खाऊंगा जितने आरोप लगेंगे लगने दीजिए मैं इमानदारी के रास्ते पर चलूँगा राष्ट रक्षा को प्राफिक्ता देते हुए चलूँगा मैं मेरे सेना के जमानों को उनके नसीब पर नहीं छोडूँगा उनकी जो भी रिक्षार्मेंट है उसको खरीदना पड़ेगा तो प्रक्रियाओं को तेजगती से चला करके करूँगा मुझ पर आरोप होते रहेंगे तो भी करूँगा क्योंकि मैं इमानदारी और सत्य के साथ जीने वाला इंसान हूँ इसलिए जूठे आरोपों से डर करके मैं मेरे देश की सेना को दुरबल नहीं कर सकता हूँ मैं मेरे देश की सेना को निहत्ती नहीं कर सकता हूँ देश को जो आवश रकता है वो मिलना चाहिए सेना की बाद चल रही है तो मैं सर्जिकल स्ट्राइक्स पे आती हूँ जब सर्जिकल स्ट्राइक्स हुए उसके बाद बहुत से पूर सैनिक जो है उन्होंने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक्स का राजनेती करण नहीं होना चाहिए था लेकिन हर election में जो उसके बार जो election हुए है बीजेपी उसे एक success और एक political तौर पर उसका इस्तमाल कर रहे हैं क्या ये गलत है पहली बात है कि मैं स्वयम इसमत का हूँ कि surgical strike का राजनीटिकर नहीं होना चाहिए उसमें तो कोई विवादी नहीं है लेकिन जब surgical strike हुआ तो किसी सरकार के मंत्री ने बयान नहीं दिया है ना प्रधान मंत्री ने बयान दिया है सेना के अपसर ने देश को जानकारी दी और वो भी इंफर्मेशन दी है और वो इंफर्मेशन यहां दी यतना नहीं टेलीफॉन करके पाकिस्तान को भी बताया गया था और जब तक पाकिस्तान को सुचित नहीं किया तब तक हिंदुस्तान के मीडिया को भी नहीं बताया गया था और सेना ने खुद ने आकर के अपना एक डिटेल डिपोर्ट दिया था वहीं बात समाफ तो हो गई थी लेकिन देश का दुरभाग यह है कि उसी दिन पॉलिटिकल पार्टी के कुछ लीडरों ने सर्जिकल स्ट्राइक पर शक खड़ा किया पाकिस्तान के लिए तो इस प्रकार से बोलना जरूरी था कोई को उनको वहां मोरल टकाय रखने के लिए आवशक था लेकिन जो बात पाकिस्तान बोल रहा था वो हमारे देश के लोग बोल रहे थे अपने बात को बजन देने के लिए उधारन भी पाकिस्तान का दे रहे थे राजनीती करण वहीशे शुरू हुआ आपने देश की सेना के लिए अनाप सनाप सब्द बोले और मैं मानता हूँ कि जिनों ने इस प्रकार से देश की सेना पर इस प्रकार के आशंकाय की है सर्जिकल स्ट्राइक पर आशंकाय की और पहले दिन बयान बाजी करकर के इस प्रकार से उसको रौन दालने कोशिश की वो गलत हुआ है और इसलिए मैं सफष्ट मत काऊं कि इसका कतही राजनीती करन नहीं होना चाहिए दूसरी बात है सहिने का गवरव करना उतना ही जरूरी होता है सहिने के पराक्रम का वरणन करना उतना ही जरूर होता है देश के प्रधान मंत्री के नाते, देश की सरकार के नाते और देश के नागरी के नाते हम सब का दायित में बनता है कि 62 के लड़ाइक में भी हमारे सेना का पराक्रम हो तो उसका जिक्र करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक में हमारे सेना का पराक्रम हो तो उसका भी जिक्र करना चाहिए देश के जीने बनने वाले लोगों के गवरवगान अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा तो गवरवगान को राज नितिकरण कहना अनुचीत है सर्जिकल स्ट्राइक्स ये सवाल मैं पूछ रही हूं पतानी जवाब आप देंगे की नहीं जो surgical strikes जिस दिन हुआ, तो कहा जाता है कि आपको live information दिया जा रहा था, आपको step by step पता था कि क्या हो रहा है, उस वक्त आप क्या सोच रहे थे, क्योंकि ये संभव था कि surgical strike operation successful ना हो, तब उसकी जिम्मेदारी भी आप पर होती कि एक botched strike है, और ये भी हो सकता था कि लोग आप ने पाकिस्तान पर आक्रमंड किया, आप जंग छेड़ना चाते हैं, उस वक्त आपके मन में, क्योंकि ये पहली बार था कि as a prime minister you were taking such a step, तो आपके मन में उस वक्त क्या था? देखे, जब उरी की घटना घटी, और जिस प्रकार से हमारे सेना के जवानों को मार दिया गया, जलाया गया, उस घटना ने मुझे बहुत बेचेन बना दिया था, और मेरे भीतर एक आक्रोस था, मैं बेचेन हो गया था, मैं केरल गया था, मैंने केरल में पब्लिक मिटिंग में इसका जिकर भी कर दिया, कि कि मैं अपने आपको रोक नहीं पा रहा था, लेकिन मैं एक लोगतंत्री की ववस्था का प्रतनी दिया हूँ, और मेरा व्यक्तिक्रद गुसा मेरा व्यक्तिक्रद आकर उसमेरी व्यक्तिक्रद बेची नहीं इस पर व्यवस्था पर कभी प्रभाव नहीं होना चाहिए मैं संतुलत समझता हूँ लेकिन ऐसा हुआ क्यों इसके लिए मैंने सेना के लोगों से लगनतार चर्चाए की लेकिन मैंने अनुफ़ाओ किया कि मुझसे तो सेना के अंदर आग ज्यादा लगी हुई है वे किसी भी हालत में इस परिस्तिती में देश के जवानों के मौरल के लिए भी उनको न्याई दिलाना चाहते है तो मैंने उनसे कहा का आप पुरा डिजाइन करके लाइए मेरे पास क्या है क्या रिक्वार्मेट है और मैंने कहा आप चीतना भी कर सकते हैं करिए आप सोचने में कमी मत करना फिर बैठके ताय करेंगे कि इतना कर सकेंगे नहीं कर से मैंने उनको खुली छूड़ दी उनको प्लान किया वो लेके आए मेरे पास दो बार हमको डेट बदलनी पड़ी इस आपरेशन की क्योंकि मैं फूल सेकुरिटी चाहता था अखिर कर आपरेशन ताय हुआ मैं जानता हूं कि यह बहुत बड़ा रिस्ट था और रिस्क मुझे राजनी थी फाइदे और नुक्षान वारा रिस्क मैं कभी सोथता नहीं हूं मेरे जवान उनका कोई नुक्षान नहीं हो रहा था क्योंकि वो हमारे शब्द पर जिंदगी लगाने लिए निकल पड़े तो उसके लिए जो कुछ भी साधनों की जरूत थी उसको भी कुछ साधन भी चुटाए गए है तक कि कोई तकलीफ नहीं हो दूसरा यह तह किया कि उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए तो ट्रेनिंग बड़े स्पेशल तरीके से की गई और वो भी सिक्रेस से मैंटेन करने तो स्पेशल ट्रेनिंग की गई उसमें भुभाग वहां की अर्चने उसको भी देखा गया क्या-क्या रुकावटे आ सकती इमेजिनेशन करना उसकी भी चिंता की गई और मैं इन चीजों को मेरे लिए एक बड़ा लर्निंग एक्सप्रियेंस था तो मैं भी उसको जरा बड़े चाव से समय दे करकर देता था कैसे कर रहें क्या कर रहें और मुझे भी एक सिखनों को मिल रहा था फिर हम जब बैटे तो हमने देने किया भई अब सो एंसो डेट हम करेंगे कौन कहां रहेगा उसका में टीम के लोग वो भी ताई किया और ताई ये किया कि सुर्यों दे कि पहले हमारे लोग वापिस आ जाने चाहिए और मैंने इस परस्ट आदिश दिया था कि सफलता मिले या विफलता उसकी चंता छोड़ देना लेकिन सुर्यों दे के पहले वापिस आना है हम इस मोह में पढ़ जाएं और फिर लंबा खिचले ऐसा नहीं जो भी करना है सक्सेस्पूल मिशन सक्सेस्पूल हो लेकिन मैं मेरे जवानों को मरने नहीं दूँगा यह मेरा पहला उनको वैल ट्रेंट किया गया था और उनको खुद को निर्णे करने का मौका दिया था कि बताव यसना बड़ा इसकी काम है तो चाट करके लोग निकाले थे इस प्रक् देश में भी आक्रूस था मैं लाइव कॉंटेक में था चीजे था लेकिन सुभे जानकार याना बंद हो गया सुर्यदय होता तक मैं फिर बेचन होने लगा हूँ पर मन में होता था कि क्या हुआ बड़ी गंटे पर से कुछ खबर नहीं आ रही है पढ़ना तो लगाता रहा रही थी दिखले है पहले टुकड़ी है दूसरे टुकड़ी है यसा है लेकिन सुर्यदय होने के बाद भी बेचन होने लगा हूँ अब मैं भी नहीं चाहता कि मैं अपनी तरफ से उधर कॉम्यूनिकेट करूँ कहीं और तकलीव हो जाए तो काफी याने करीब करीब सुर्योदय के भी ये घंटे के बाद वो समय मेरे बहुत कठीन था बहुत मुश्किल था क्योंकि मैं जिंदा लोटने के ख़बर सुनने के लिए मैं बना रात कितना नुक्षान हुआ वो बात का विश्य है लेकि मेरा जवान जिंदा लोटने मेरी पहली प्रांत फिकता थे फिर एक खबर आई करीब घंटे भर के बाद कि अब वापिस हमारी सिमा में पहुँचे नहीं है लेकिन हमारी दो-तीन टुगडियां सेफ जोन में आ गई है लेकिन चलने निकलते हो और कोहीं रेंगते हुई निकलते है तो समय लगेगा लेकिन अब हमारा सेफ जोन है इसल लेकिन वो हम करीब सूरिय दे के बाद दो घंटे तक वापिस आने का करम चला और आखिरी वेक्तिया आ गया तो फिर हमने कैबिनेट कमिटे ऑन सेकुरिटी की मिटिंग बुलाई और उनको आर्मी के लोकों ने आकर कि सारा ब्रीट दिया उसके बाद पाकिस्तान को बताना कामंल कामिञ मिटिंग ने सेकुरिटे तaggi किया और पहले पाकिस्तान को सुच्छना करूब यसा ऐसा हुआ है और उसके बाद मिडिया को बताना तो पाकिस्तान के लोग केलिफॉन पर आते नहीं थे मिडिया को ग्यरा बज़ बुला लिया था मिडिया भी परेशान था कि ये क्या बात है बोलते नहीं कुछ बात करीब साड़े गारा पौने बारा बज़े हुई तो बारा बज़े फिर प्रेस को सारा देश को बताया तो मेरे लिए ये पल भाव थी एक प्रकार से एकसेटमेंट भी था चिंता भी थी और मैं पूरी तरह खुद इन्वाल था तो बारी की नजल ले रहा था लेकिन जिस प्रकार से आपरेशन किया जिस बारी के से किया हमारी सेना की शक्ति का मुझे एक नया परिचे हुआ जी हमारी सेना में ये जो सामर्थ है अधवूत है जी और मैं तो सर जुखा कर उनको नमन करता हूँ कितनी बारी के से इतनी परफेक्ट ले उन्होंने प्लान किया और इसलिए घरव होता है हमारी सेना पर सर्जिकल स्ट्राइक्स के अबजेक्टिव क्या थे क्योंकि अभी भी गुस्पैटी आ रहे है क्रॉस बॉर्डर टेररिजम अभी भी है कश्मीर में वाइलेंस का स्तर अभी भी कम नहीं हुआ तो क्या वो एक डेटरेंट के तौर पर इस्तमाल किया गया था लेकिन उसके बावजूद ये सब कुछ हो रहा है तो क्या सर्जिकल स्ट्राइक्स और भी होंगे या एक पॉलिसी बन गई है कि क्रॉस बॉर्डर हम करेंगे होट पर्स्यूट हम करेंगे पहली बात है कि इन चीजों को में मेडिया के सामने कहना उचित नहीं मानता हूँ तो ठीक नहीं होगा मेरे लिए किस रणदीती से चलना कैसे चलना वो जिस तरपर होता है बहां हो रहा है होता रहा है दूसरा 65 के लड़ाई हुई विभाजन हुआ उद दिन भी लड़ाई हुई तो एक लड़ाई में पाकिस्तान सुधर जाएगा ये मुझे लगता है कि सोचने में बहुत बड़ी गलती होगी पाकिस्तान को सुधरने के लिए तो अभी और समय लगेगा पाकिस्तान की बात हो रही है आपने जब ओथ टेकिंग के टाइम आपने नवाज शरीफ को नियोता दिया आप खुद लाहोर चले गए इमरान खान के शपद लेने से पहले आपने उन्हें मुबारक बात दी उस वक्त तो लोग कह रहे थे इतनी उतावले क्यों हो रहे है मोदी जी कंग्राचिलेट करने में क्या नोबेल प्राइस उनका गोल है क्या और आपने इतने कदम उठाएं लेकिन इसके बावजूद भारत पाकिस्तान संबंध बिलकुल ही खतम से हो गए है डायलोग शुरू नहीं हुआ है तो अब जब इमरान खान आ गए है और उन्होंने कहा है करतारपूर कॉरिडूर के बाद जब वो खुद कह रहे हैं कि डायलोग होना चाहिए इन पांच महीने में इलेक्शन के पहले क्या भारत पाकिस्तान डायलोग शुरू हो सकता है नंबर वन भारत ने कभी भी चाई UPA सरकार हो चाई NDA सरकार हो भारत की किसी भी सरकार भारत के किसी भी प्रधान मंत्री ने डायलोग का विरोध नहीं किया है यह हमारी कंसिस्टन पॉलिसी है कि हम बाचीत के पक्ष में है हमारे देश की एकंसिस्टन पॉलिसी है UPA एंडिये नहीं है यह मोधी मनमोंजिंग नहीं है consistent policy है कि हमारी हम चर्चा के लिए तयार है हमारी consistent policy है सभी विशयों पर चर्चा करनेक लिए तयार है ऐसा नहीं कि यह विशयों होका तो नहीं करेंगे क्योंकि भारत का ग्राउंड बहुत स्ट्रोंग है हमारा कहना इतना ही है कि बम बंदूग मैं बात्ची सुनाई दी देती है आतकवाद बंध होना चाहिए क्रॉस टेर्रिजम बंध होना चाहिए और इस पर हम लगातार दबाव बनाई हुए है हमने दुनिया में वाताण बनाया है आज टेर्रिस्टों को मदद करने वाला पाकिस्तान अलग थालग पड़ गया है यह अगिकत है और दुसरी बात है घट्राएं भी सिमिध हुई है आज मानोता में विश्वास करने वाले कानून में विश्वास करने वाले देश की एकता खंडिता में विश्वास करने वालों का हाथ उपर है तो आप क्या इमरान खान के जो बयान है उन पर आप कुछ सिंसियरिटी देखते हैं मसला अगर वो आपको नियोता दे सार्क सम्मेलन में शिर्कत करने के लिए तो क्या आप इसलामबाद जाएंगे सार्क में अगर सार्क हेड्स उफ गवर्मेंट मीटिंग के अगर वो अगर नियोता देते हैं तो पुरानी कहावत है वेन विल रिच दे ब्रीच उसी को मैं द्वाराओं को और क्या कहूंगा चलिए अब हब चाइना के बात करते हैं आप शीजिन पिंको गुजरात ले गए आप बारा या तेरा वारी मिल चुके हैं लेकिन जवाब में भारत को डोकलम मिला क्या आप भी जवालना नेरू की तरह धोका खा गए डोकलम में भारत ने क्या क्या उसके आधर पर भारत का मुल्याकन होना चाहिए और भारत के साथ ऐसी कोई घटना नहीं गटी जिसको आप धोका कैसे एं लेकिन हमारा मुल्भूत रहा है कि हम पडोसी देशों से मितरता चाहते हैं ये हमारा मुल्भूत से दाथ रहा है और सिर्फ इस सरकार का नहीं हिंदूस्तान के सभी सरकारों का रहा है कि हम पडोसी से अच्छे समन चाहते हैं हम पडोसी देश सारे हमारी तनाई आगे बढ़े ही हम चाहते हैं तो यह हमारा मुल्भूत सितान्थ है आपके उपर ये भी आरोप लगाया जाता कि जो foreign trips है आपके एक तो बहुत ज्यादा है और दूसरा ये photo opportunity ज्यादा है और concrete steps ज्यादा नहीं होते हैं देखे सभी प्रधान मंत्री के करीब करीब इतनी ही याक्रा होती है क्यों ज्यादा फरक नहीं है जी आप अगर हिसाब लगाएंगे क्योंकि अब international forum बहुत बन गए है multilateral forums है तो आपको जाना ही पड़ता है summit है बिने बिने प्रकार की अच्छा प्रधान मंत्री से नीचे के लेवल का करते हैं तो वहां हमारी आवाज सुनाई नहीं देती है तो यह परकार से अनिवार्य हो गए पहले तो एक चार नम मेरे छूट जाएंगे तो वह अनिवार्य हो गया है और वह मेरे साथ नहीं मनमुन सिंचो के भी करना पड़ता था मेरा इतना ही है कि मैं जाता हूँ अगर एक देश में तो बगल की एक दो देश करके आता हूँ तो कम खर्चे में कम समय में अधिक काम हो सकता है तो मैं भारत के दुनिया भर के अंदर अपनी बात पहुँचे प्रत्ता करता हूँ दूसरी बात है जहां तक पहले जो जाते थे तो कोई नोटिस ही नहीं करता था जहां जाते थे वहां भी कोई नोटिस नहीं करता था जहां से जाते थे उनको भी पता नहीं था गए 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 अब मेरा केस हसा है कि मैं जाता हूँ तो पता भी चलता है क्योंकि मैं वहां लोगों से मिलता हूँ कुछ काम करता हूँ कुछ नेड़े करता हूँ और मैं मानता हूँ देश के लिए मुझे करना चाहिए इसके लिए कोई मुश्किल काम हो रहे हैं जब आप बनारेज गए थे 2014 में आपने कहा था मा गंगा ने मुझे बुलाया है लेकिन क्या साड़े चार साल बाद अभी भी गंगा क्लीन अप एक्शन पूरा नहीं हुआ आपको लगता है आपका वाइदा पूरा नहीं हुआ अभी तक ये बात मैं आज भी मानता हूँ जब टीवी के लोग मुझे पूछ रहे थे तो बेरे भीतर से निकली हूई है जब आवाज थी हूँ मा गंगा ने बुलाया है और एक बेटे के रूप में मैंने इमानदारी से प्रयास किया है पांच राज्ये इसके साथ साथ लेकर कि मुझे चलना है अभी तो चार राज्यों में भाज़पा की सरकार है तो थोड़ा सरल हो गया पहले अलग अलग सरकारे थी तो उनका अपना एक प्रात्पिकता कुछ अलग थी मैं किसी को दोस्त देना नहीं चाहता हूँ लेकिन हमने एक काम जुरूर किया जब राजी गौांदी के जमाने से इतले पैसे खर्च किये गए ये सफलता क्यों नहीं मिली तो हमने उसका पूरा अध्यन किया अध्यन करने के बाद उसमें जो कमिया थी उसको कैसे ठीक किया जाए तो हमने पूरी रणदीती उस प्रकार से बनाई और काफी अच्छा प्लानिंग करके काम किया है अब आप देखिए 120 साल पुराना एक नाला जो करोडो लिटर पानी गंदा पानी गंगा में डालता था 120 साल के बाद अभी वो बंद किया रहा है अभी 4000 गाउं जो गंगा के तरफ पर है वो सभी open defection free हो गए है जीतने भी नगरपाली काई हैं महानगरपाली काई हैं अभी में बनाज गया तो वहाँ भी बहुत बड़ा स्टिपी का प्लान हमने लोकार पड़ किया तो पहला काम है गंदी पहला गंगा को गंदी करने से रोकना अब यह construction लगता है दो दो तिन तिन साल के project होते हैं सारे चल रहें कई मात कई हो चुके हैं अब दूसरा जो बड़ा challenge काम आने वाला है वो जितनी नदिया जूडती है गंगा जी में वो भी तो किसे हैं किसी गां हो या नगरपाली के के बहाँ भी तो गंदा जीता तो वो भी गंदा पानी लेकर गया थी अब उनको भी रोकना है तो एक बहुत बड़ा huge काम है लेकिन इन दिनों आपने देखा होगा international report कि भी गंगा का पानी में सुद्धता दिखाई देने लगी है लेकिन इससे मैं संतुष नहीं हूँ ये तो अभी लेकिन हम हमारी दिशा सही है हमने जीन जीन चीजों को हाथ में लिया है सही दिशा में पकड़ा है और ये हो जाएगा उसी प्रकार से contract system हमने अब उसकी capacity बहुत बड़ाई है आने वाले 25 साल का सोच करके बनाई है और जो contractor है उनको भी 15 साल तक उसको maintain करने का काम दिया है ताकि ऐसा नहों कि मुंसिपाल्टी चला न पाए और इसलिए वो बंद हो जाए फिर से गंदा पानी जाना शुरू हो जाए तो इन सेरी चीज़ों को लेकर कर रहे हैं और मैं मानता हूँ कि ये परणाम मिलेगा तो चुनाव आप बनारस से ही लड़ेंगे क्योंकि चर्चा में आया है कि शायद आप पूरी से लड़ें ऐसा है कि बिडिया वालों के भी तो कुछ काम मिलना चाहिए चलता रहता है चलिए अंत में प्रधान मंत्री जी आप से पूछूँगी कि आप पहली बार के संसद है आपको संसद में आके कैसा महसूस हुआ और क्या आपने सूचा भी कभी कि राहुल गादी आके आपको गले मिलेंगे और फिर आँख मारेंगे साइड में बैठे वोए व्यक्ति के साथ उस वक्त कैसा महसूस हुआ आपको और इन साड़े चार साल जो आप संसद रहें उसके बारे में जो अपस और डाउन्स थे उसका कुछ बताएंगे हमें हमारी संसद में अच्छी चर्चा हो गहन चर्चा हुई बहुत जरूरी है हमारे सभी संसद बकता हुई जरूरी नहीं है लेकिन संसद दर्ती से जुड़ा हुआ होता है किसी भी दल का हो उसको बहुत बारीकियों का पता होता है जो सरकारी फाइलों में रिफलक्ट नहीं होती है जितनी ज़्यादा बहस होती है उस मन्थन में से अमरित निकलता है और इसलिए मैं इस बत का हगरे हूँ कि बहुत व्यापक चर्चा हो खुल करके चर्चा हो और इशू की बारीकिय की चर्चा हो दुर्भागे से ये दिरी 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 कम होता चला जा रहा है इससे देश का भाष नुक्षान हो रहा है मानो आट गंटे बहस होती है तो आट गंटे तक सरकार को घेरने का मुका मिलता है सरकार की बारिकियों से हलोचना करने का मोका मिलता है इससे सरकार में बैठे हुई जो बिरोक्रिसी है वो भी चोकनि हो जाती है उनको भी लगता है अभी तो सिरब राजनेताओं पर छिटा कैसी हो जाती है political mileage किसे का कम किसे का अधिक होकर के बाद चिट व्यवस्था पर जो दबाव पैदा होना चीव नहीं होता है संसत का काम है व्यवस्था पर दबाव पैदा हो हर बीरो कैसे को लगना चीव पहले तो एक एले क्यों आता था तो पिरे बीरो कैसे हिल जाती थी आज वो स्थिती नहीं रही है यह चिंता का विशय है और इसलिए मैं चाहूंगा कि लोकतंत्र में हमारी संसद और जागरत हो और सजग हो हमारे संसद जो चुनकर के आते हैं उनको अपनी भात बताने का आवसर मिले मुठी भर लोग इसको दबोच करके बैठ गए हैं उन्होंने लोकतंत्र का बहुत बुक्षान किया तो आखरी सवाल प्रधानमची जी की साड़े चार साल के बाद आपको अपने टेन्योर में आज प्राइम मिनिस्टर आपको कोई रिग्रेट किसी चीज़ के बारे में रिग्रेट और सबसे अच्छा क्या लगा आपके टेन्योर में जो क्या काम था जो आपको लगता है कि ये काम करने में बहुत आनन्द आया और ये काम रहे गया ये रिग्रेट देखिए ये दिनने मैं जनता पर छोड़ देता हूँ कि मैंने जो काम किया है उस काम से उनको संतोष है कि नहीं है अच्छा लगा या नहीं लगा ये एक बात जरूर है जो इसका मुझे अश्रे तो नहीं है जो एक लूटियन दुनिया मानते है उसको मैं ना अपने में ला सका हूँ ना अपना बढ़ा सका हूँ क्योंकि इन्हें मैं अपने में लाना तो चाहता नहीं था क्योंकि मैं एक बैग्राउंड अलक है तो एक नॉन एलिट वारी दुनिया का मैं प्रतिनी दी हूँ इस परकार से तो उनको मैं जीत नहीं पाया हूँ कोशिश कर रहा हूँ कैसे जो तत्व है उनको कैसे जीत पाऊं और आनन्द किस बात का आया अज प्रधान मंतरी अज प्राइम मिनिस्टर आफ तो वर्ल्ड's मोस्ट पॉपिलर्स डिमॉक्रिसी एक बहुत बड़ी जिमेदारी थी आपको जो दी गई थी अब साड़े चार साल में किस बात का आपको बहुत आनन्द आया रेप्रेजेंटिंग इंडिया देखे मुझे हर पल आनन्द आया है मैंने हर काम आनन्द से किया है हर काम खुश से चेकि कि सट्थेत्या है पवित्रता है इमानदारिय है और सवासो करोर देश से आगे पीछे कुछ नहीं है और इसलिए हर पल काम करता हूं इतनी महानत करता हूं आनन्द से करता हूं और इसलिए मैं उसमें से यह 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 य ताम्नाय थानिवाल